पर दोस्तों मैं हूँ पल्लिवी जसल और आप सुन रहे है लिफ लाइफ मोड शो हमारी आपसे मुलाकात होती है हर गुरुवार सुबे दस बच कर पांच मिनट पर और ये शो दोस्तों आप तक लाया जाता है फोर्टिस हॉस्पिटल मोहाली के सहयोग से दोस्तों अगस्त का पहला वीक सारे दुनिया में अब्सर्व किया जाता है वर्ल्ड ब्रेस्फीडिंग वीक के रूप में और आज का ये प्रोग्राम हम डेडिकेट करते हैं इसे विशेश उपलक्ष को और लिफ लाइफ मोर शो का ये विशेश प्रोग्राम समर्पित है उन छोटे छोटे बच्चों को जिन्होंने अभी अभी जिन्दगी में कदम रखा है और हम उनकी माओं को अवेर करने वारे हैं कि ब्रेस्फीडिंग के क्या फाइदे उन्हें हो सकते हैं और उनके शिश जो हमारे क्षेत्र के जाने माने नियो निटोलोजिस्ट है यानि की नवजात शिशो विशेश शक्या है डॉक्टर सुनील सबसे पहले तो आपका बहुत-बहुत अभिनंदन आज के इस विशेश प्रोग्राम में इस महातरपून विशे पर जानकारी पहुंचा ही जा सके सब्सक्राइब करता है अगर आप एक्स्लूसिब ब्रेस्फिदिंग दे रहे हैं बच्चे को और हम सही माइने में देते हैं तो ये बच्चे का बहुत-स्ट्रॉंग फांडेशन बनाता है उस स्पेसिस पे बच्चे का हेल्थ सबसे बहतर रहता है तो जैसा कि डॉक्र सुनील ने कहा कि ब्रेस्फिदिंग इस दे फांडेशन ओफ लाइफ और जारूरी है क्योंकि अगर हम आसपास देखें हर महीला आजकल नेरली वरकिंग है तो शायद इस चीज के महत्व को थोड़ा सा समझ नहीं पाती या कोई प्राक्टिकल कारण होते हैं जिसकी वज़ा से इसको महत्व नहीं दिया जा सकता तो as a super specialist आप हमें बताएं कि breastfeeding का महत्व एक मां के लिए क्या है और बच्चे के लिए क्या है परलवी जी जैसे आपने बताया कि breastfeeding week हम celebrate कर रहे हैं और हम लोगों को जाके यह सब बताना चाहते हैं कि क्या breastfeeding के खायदे हैं देखा गया है कि breastfeeding में जो milk में जो nutrition है वो बच्चे के लिए संपुर्ण तरह का sufficient होती है इसमें कोई infection नहीं जाती है जबकि अगर हम breastfeeding नहीं देके बच्चे को अन्यम milk देते हैं अधर cow's milk या अधर animal milk और formula milk देते हैं तो उनमें बोथ nutrition भी उसका पूर रहता है और उनमें infection बच्चे को infection होने की खत्रा रहती है जैसे कि loose motion हो जाना सर्दी जुकाम होना और उसका growth उन बच्चों का growth भी कम रहता है हम अगर benefits mother को कहते हैं तो mothers में भी बहुत सारे benefits होते हैं breastfeeding के mothers में उनके जो weight जो gain करे होते हैं during pregnancy वो weight loss होने में उनको मदद मिलती है long term benefits होते हैं जिसमें हम कहते हैं कि उनका risk of acquiring diabetes, diabetes में जो sugar उनको आगे जाके होने का chances कम रहता है even various cancers like uterine cancer, cervical cancer, breast cancer इन सब का भी incidence mothers में कम होता है तो it's not only beneficial for the baby but also beneficial for the mother अगर हम society का benefit कहेंगे, family का benefit कहेंगे तो ये देखे, this is also low cost compared to other milk that will add to the extra cost to the family आप अगर देखे, अगर बच्चे को हम अगर formula milk देंगे at 2.5-3,000 बच्चे को पहला छे में नहां only mother's milk दिया जाए after six month breastfeeding भी चलता रहेगा बट साथ में हमें complimentary foods देने हैं और breastfeeding has to continue till two years of age दोग साब हर मां की apprehension रहती है कि शायद मेरी feed इतनी नहीं है कि मेरे बच्चे की hunger को ये satisfy कर पाए मेरा बच्चा भूखा ना रह जाए ये apprehensions आम तोर पे मां की होती ही है तो डोग साब आप ऐसी माई जो इस तरह की भ्रांतियां हैं जिनके मन में की उनकी feed बच्चे के लिए sufficient नहीं है उनको प्लीज आप कुछ बताएं ताकि वो breastfeeding के लिए exclusive breastfeeding के लिए प्रेरित हो सकें पलवी जी बिल्कुल सही question है आपका ये और ये बहुत बार देखा गया है कि not only mothers जो माओं को लगे ना लगे मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि जो दादी है और नानी है उनको लगता रहता कि साइद बच्चे को मिल्क पूरा नहीं हो रहा है एक बार तो बॉटल देना है चाहिए रात को ताकि बच्चा रात को सो जाए तो ये सब देखो जो यही सब barriers से जो हमें exclusive breastfeeding छे में करने नहीं देती है और देखा गया है कि जो भी डाटा मतलब जो भी आंकडे आ रहे है six months 50% बच्चों को हम उपर का मिल्क दे रहे हैं वह बहुत चिंता वाली विशय है तो इसमें मैं यह कहना चाहूंगा कि यह बॉडी में ऐसा physiology है हमारे कि हम देखो breast पे बच्चा जितना sucking करेगा उतना सरीर में hormones निकलते हैं और milk बनता है अगर हम आप यह भी मान सकते हो यह मत सुच हुए कि मेरा मिल कम हो रहा है हम यह मदर्स को बोलते हैं कि जब आप ब्रेस्पूरिंग कर रहे हैं पहले six months में तो आप अपना डायेक पे ज्यादा धियान रखिए यू निड टू टेक एक्स्ट्रा 25 से 30% एक्स्ट्रा फूड आइटम यू निड एक्स्ट्रा three to four glass of any liquid not only milk आप milk भी ले सकते हो तो अपना खाना पिना ध्यान रखो जितना आपका खाना पिना और आपका hydrogen अच्छा रहेगा उपना milk आएगा और जब भी जो और एक problem होती है कि हम सूचते हैं कि हर रोना बच्चे का भूख होता है पर यह आप समझे कि बच्चे को और को तो भी वे नहीं है communicate करने का उसको भूख लगी है तो भी बच्चा रोएगा बच्चे को गोधी के लिए डिमांड कर रहा है तो भी रोएगा वो अगर सुसू पौटी करने वाला है तो रोएगा कर चुका है तो भी रोएगा ज्यादा गरम है तो भी रोएगा थंडा है त तो आपका मिल्क सफिसेंट है। तो आपका मिल्क सफिसेंट है। अगर हम प्राक्टिकली देखें, तो बहुत सारी बैरियर्स हैं ब्रेस्ट फीडिंग को लेकर। क्योंकि आजकल आम तौर पर महिलाएं काम के लिए जाती हैं। खासतोर पर प्राइवेट सेक्टर में उनको इतनी छुटी भी नहीं मिलती कि वो अपने बच्चे को एक्स्क्लूसिवली ब्रेस्ट फीड करवा सके। तो टॉक साब क्या और आपकी नजर में बैरियर्स हैं। और इन्हें ओवरकम करने के लिए हमारे पास क्या-क्या उपाएं हैं ताकि बच्चों को एक्स्क्लूसिव ब्रेस्ट फीड मिल सके। जी पल्लवी जी जैसे ये भी आपने क्वेस्टिन अभी जो पूट अप किया है। आप देखेंगे अभी गवर्मेंट ऑप इंडिया है जो एक्सेंडेड दो मेटर्निटी लीव बाए शिक्स मंथ तो आप अभी ये एक्स्क्यूज नहीं दे सकते हैं कि मदर्स को जल्दी वार्क में जाना है। कुछ-कुछ जो कॉंट्रेक्श्वल जॉब है या जो पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं उनको जल्दी जॉइन करना पड़ता है। पर मैं यह कहना चाहूंगा जो आप दो चीज है एक तो वार्किंग अगर हमें वार्क पहले जॉइन कर रहे हैं फिर वार्किंग देन हाओ कांटिनू ब्रेस्फिटिंग कि जब आप जॉब पे जाओगे बच्चा पिछे से कुछ पकड़ेगा नहीं तो इस बेटर तू स् पर यह बिल्कुल गलत है ऐसा मत सोचे कि अभी हम बॉटल नहीं दिये तो बाद में पकड़ेगा नहीं दूसरी बात है कि मैं और एक यह चीज कहता हूं हर मदर्स को ऐसा नहीं कि बॉटल नहीं पकड़ा तो उसकी जिन्दगी बरवाद हो गई कौन सा युनिवर्सिटी फ दिखते हैं और जो बच्चे बॉटल से फीड लेते हैं उनका नुकसान भी होता है कि वो दो तीन-तीन साल तक बच्चे फिर बॉटल छोडते भी नहीं है वो भी बहुत बात में जाके उनके डेंटल केरी होते हैं उनको बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती है तो बॉटल इस दूसरी चीज़े अगर वार्किंग मदस के लिए हम कहते हैं तो एक तो सबसे प्राइरेटी यह रहता है कि अगर आपको नौन पेड लिप भी मिल जाता है तो आप लीजिए छे मेने तक अपना फिडिंग देने की पूरी कोशिस कीजिए इन स्पाइट अप देट यह और उसको जब गरम करना होता है आप गुटने पानी में एक कटोरी में जैसे डूद निकाली और गुटने पानी के ऊपर कटूरी को रखके, हलका सा गरम करके उसको दे सकते हैं फ्रीज में मिल्क हम रखते हैं, 24 गंटे से और 40 गंट तक रख सकते हैं उसको हमें microwave या flame में gas के नीचे गरम नहीं करना होता है और भी उपाय हैं, मैं ultimately ये कहूंगा where there is a will, there is a way we should try to give exclusive desk feeding for first six month और उसके बाद भी आप जब duty जॉइन कर रहे हैं उसके बाद सुभे, दोपर को, साम को भी अपना feeding देते रहना है तो दोस्तों, जैसा कि डॉक्टर सुनील ने कहा कि 6 महीने तक exclusive breast feed कराना बेहत जरूरी है and where there is a will, there is a way आप अपने बच्चे के लिए बहुत सारी एशो और आम की चीज़ें जुटाना चाहते हैं दुनिया की हर खुशी उसे देना चाहते है आप अपनी insurance करवाते हैं ताकि खुदाना खास्ता अगर आपको कुछ हो जाए परिवार को आप एक सुरक्षित भविश्य दे पाए लेकिन सुरक्षा तभी है जब बच्चों की सेहत सही होगी और अच्छी सेहत के लिए exclusive breast feeding for six months बहत जरूरी है आजकल दॉक साब, cesarean deliveries बहुत common हो गई है तो टॉक साब, ऐसे में कैसे breast feeding हम जल से जल शुरू कर सकते हैं कई बार पच्चे को कोई complications होते हैं उसे निकू में shift किया जाता है तो ऐसे cases में आप कैसे breast feeding शुरू करवाते हैं जी बिल्कुल जैसे आपने कहा कि season and deliveries आजकल काफी होते हैं तो उनिकेस में कैसे feeding दिया जाएगा जो हम बहुत सारे data कर बात कर रहे थे basically we want to try breast feeding within first one hour of life जैसे आजकल आप FM में बहुत सारे government of India ये एक campaign भी शुरू किया कि पहले घंटे के अंदर मा करदूद शुरू करना है ये देखा गया है कि season and delivery से हो रहे हैं को भी हम delivery room पे जैसे सीजरें ओपरेशन थीटर के अंदर ही हम breast feeding सुरू करा सकते हैं जैसे ऐस सुने जब baby is born उसको हम क्लीन और ड्राय करके फिर हम बच्चे को mother के inside the OT जैसे mother का सीजरें चल रहा है अंदर से टांके लग रहे हैं तो भी हम उपर से उनको breast sucking 5-10 मिनिट के लिए करा सकते हैं और दूसरी बात है जो बच्चे जुनको problem होते हैं medical problems होते हैं उनको ICU में shift करना होता है तो उन बच्चों में भी हम थोड़े दर breastfeeding हम सुरू करवा के और फिर जैसे mothers का milk express करवा के वो हम बच्चों को दे सकते हैं देखिए जो exclusive हम जो world breastfeeding week celebrate कर रहे हैं यह not only only mothers की बारे में नहीं है यह पूरी society सब के बारे में है not only fathers, grandfather, grandmother, everybody has to support, everybody has to see कि mother यह कर पाए उनको support देना बहुत ज़रूरी है तो डॉक्ट साब breastfeeding awareness week में आपने जो भी हमारे listeners को जानकारी दी है मुझे पूरी उमीद है कि वो हमारी society के लिए बहुत जरूरी है तो डॉक्टर सुनील आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतनी महत्वपून जानकारी हमारे शोताओं को देने के लिए तो दोस्तों अगर आज के विशे पर आपके कुछ प्रशन है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारा नमबर है 9815669840 9815669840 इस प्रोग्राम को ऑनलाइन सुनने के लिए लॉग इन कीजे livelifemore.com या facebook.com slash livelifemore औफिशल पर So friends, this is Pallavi Jassal now saying bye Until we meet again, stay blessed and live life more This program is conceptualized by Dr. Sandeep Jassal 5. 오늘 आपके जल fishthree 2. आप जल 4.ग़िक 10. आूई